Adenium plants by cutting. दोस्तों, adenium के प्लांट सिर्फ सीड से ही नहीं, हम कटिंग से भी तैयार कर सकते हैं। और कटिंग से तैयार किए हुए प्लांट के कितने फ़ायदे हैं और किस तरीके से हम उसको तैयार कर सकते हैं और किस तरीके से वो देखने में सीड ग्रोन प्लांट से भी ज़्यादा सुंदर बन सकता है, वही मैं आज की वीडियो में आपको बताऊंगा। तो कैसे हैं दोस्तों आप लोग और आपके गार्डन? आशा करते हैं सभी कुशल मंगल से होंगे। स्वागत है एक बार फिर से आपके channel exotic plants and care में। आज आप देख रहे हैं adenium प्लांट्स बाय कटिंग। आप जो मेरे ये तीन प्लांट देख रहे हैं, ये कटिंग के ज़रिए ही बने थे और जब मैंने इनको लगाया था तो मुझे पता नहीं था कि ये आगे चल के इतने हेल्दी भी बन जाएंगे और इतने आकर्षक भी लगेंगे देखने में। इनको तैयार होने में एक साल से कम का समय लगा है और ये देखते ही देखते इतने बड़े भी हो गए और इनका इनका कोडेक्स भी बहुत अच्छा बन गया है। और जब मैं इनको बड़े पॉट में शिफ्ट करूँगा तो ये और भी आकर्षक लगेंगे। दोस्तों, ये मेरा अरेबिकम यमन का प्लांट की ब्रांच है और आप देख रहे हैं कि कितने अच्छे से ये ग्रो हुआ है और एक छोटा सा ही पॉट है, ज़्यादा बड़ा पॉट भी नहीं है। और इस पॉट के अंदर मैंने जब इसको लगाया था तब ये बहुत ही छोटा और बहुत ही पतला था और अब इसकी ग्रोथ आप देख सकते हैं कि इसने अपना नीचे से कोडेक्स भी बना लिया है और इस समय ये हेल्दी ग्रोथ पर भी है। इसकी ब्रांच पे ऊपर भी छोटी-छोटी ब्रांचें निकल गई हैं और आने वाले समय में और भी ज़्यादा इसके ऊपर ब्रांच निकलेंगी और ये और भी आकर्षक बनेगा। दोस्तों, ये मेरा थाइसोको का एक प्लांट था तो वो रोट हो गया था, उसका कोडेक्स ऑलमोस्ट डैमेज ही हो गया था, तो उसकी जो ब्रांच थी उनको मैंने सेव कर लिया था। बड़े दुख के साथ और मजबूरी के साथ मैंने इसको इस छोटे से पोट में उस समय लगाया था, लेकिन अब ये फिर से तैयार हो गया है और इसने अपने आप को एक प्लांट का रूप दे दिया है। तो जो प्लांट मेरा डैमेज हो गया था और जो इस वक्त मेरे पास नहीं है, वो इस समय इन ब्रांच के रूप में मेरे पास मौजूद है। दोस्तों, यदि आपका कभी भी कोई प्लांट डैमेज हो जाता है और उसकी कंडीशन ऐसी लगती है कि वो बचेगा नहीं, तो आप उसकी ब्रांच जो होती हैं उसको प्रिजर्व कर सकते हैं, सुरक्षित कर सकते हैं, ताकि आपके पास वह प्रजाति हमेशा बनी रहे। क्योंकि प्रजाति का होना भी एक बहुत बड़ी बात है। यदि वह प्रजाति आपके पास रहेगी तो आने वाले समय में उस ब्रांच से और या फिर उस प्लांट से जो सीड बनेंगे उससे आप सीड ग्रोन प्लांट भी प्राप्त कर सकते हैं। तो इसलिए इस तरीके से पहले अपने adenium plant को सेव करने के लिए, मतलब उसकी प्रजाति को सेव करने के लिए उनकी ब्रांच को सुरक्षित करना चाहिए। इस कंडीशन में यदि आपका adenium plant रोट हो जाता है। आप देख रहे होंगे कि मेरे इस कटिंग प्लांट के ऊपर फ्लावर बर्ड्स आने शुरू हो गए हैं और जब ये ब्लूम होंगे तो इनके ऊपर पॉलिनेशन करके मैं इस प्रजाति का सीड ग्रोन प्लांट बना लूँगा। आप भी किसी भी adenium प्लांट की कटिंग को ग्रो करके उससे सीड ग्रोन प्लांट बना सकते हैं। और यदि आप किसी प्लांट की कटिंग को ग्रो करते हैं तो उसके अंदर कोई डिफरेंस भी नहीं आता है। उस कटिंग पर सेम फ्लावर आएगा और सेम प्लांट बनेगा जैसा आपका सीड ग्रोन प्लांट पे बनता है। आप देख रहे होंगे कि जिस पोट में मैंने इसको लगाया हुआ है ये लगभग आठ इंच का पोट है और इसके अंदर आप देख रहे हैं कि ये पूरे अच्छे से फिक्स हो चुका है। इसकी रूट्स भी अंदर से नीचे से टर्न हो गई होंगी क्योंकि इसको अब बड़े पोट की ज़रूरत है। तो नेक्स्ट सीज़न में हम इसको शिफ्ट करेंगे बड़े पोट के अंदर। जब मैंने इनको इन पोट में लगाया था तो उस समय इनकी ग्रोथ इतनी नहीं थी, बस एक सिंपल सी स्टिक थी और ज़्यादा मोटी भी नहीं थी, तो इसी वजह से इतने छोटे पोट में मैंने इनको लगाया था। दोस्तों, मैंने तो मजबूरीवश इन प्लांट को ग्रो किया था और तैयार किया था और आज ये देखने में काफ़ी अच्छे भी लग रहे हैं, लेकिन बहुत से लोग adenium प्लांट की कटिंग को ही ग्रो करके एक प्लांट तैयार कर लेते हैं। जैसा कि आप ये देख रहे हैं, ये मेरा आरसीएन का प्लांट है। अब ये प्लांट ही है मेरे पास, लेकिन ये मैंने थाईलैंड से जब मंगाया था तो ये मेरे को ब्रांच के रूप में आया था, क्योंकि वहाँ पे ये adenium का जो आरसीएन है, यदि ओरिजिनल स्पीसीज इसकी चाहिए तो वहाँ से आपको ब्रांच ही लेनी चाहिए। ब्रांच लेने से क्या होता है कि adenium प्लांट के जीन्स जो होते हैं वो सेम एज it is आपके पास आ जाते हैं, उसके अंदर कोई बदलाव नहीं होता और वो फिर हाइब्रिड नहीं बनता है। उसके बाद जब चाहे आप जैसे चाहे उसके साथ पॉलिनेशन करके प्लांट तैयार कर सकते हैं। इस प्लांट का caudex भी काफ़ी अच्छा मोटा ताज़ा हो गया है। उस वक्त मैंने जब मंगाया था ये भी काफ़ी पतला सा था, अब तो काफ़ी मोटा ताज़ा हो गया है। दोस्तों, ये मेरा अरेबिकम का प्लांट था और इसके caudex में भी कुछ समस्या हुई थी, तो इसकी ब्रांच भी रोट हो गई थी, तो वो तो मैं प्रिजर्व नहीं कर पाया, लेकिन मैंने इसका पूरा प्लांट ही सेव कर लिया था। अब आप देख रहे हैं कि इसके जो रोट पोर्शन था वो एकदम उसी कलर में बदलता जा रहा है जिस कलर में ये प्लांट है। तो इसी तरीके से समय पर इसके घाव भी भर जाते हैं। दोस्तों, मैंने अभी पीछे आपको बताया कि कुछ लोग अपने adenium प्लांट्स की कटिंग करते हैं, तो कटिंग करने के बाद उन प्लांट की कटिंग को फेंकते नहीं हैं, उनको वो लगा देते हैं और एक नया प्लांट तैयार कर लेते हैं। तो जैसे मेरे ये प्लांट है, इसके अंदर जो साइड से ये ब्रांच है, यदि मैं इसको यहाँ से कट करके और एक प्लांट तैयार करना चाहूँ तो आप देख रहे थे मेरी पिछली जो तीन कटिंग है वो काफ़ी मोटी ताज़ा हो गई हैं।
इस तरीके से ये ग्रो करेगा और हमें कभी भी ब्रांच को कट करें तो इस तरीके से यहाँ से करें, कोडेक्स के ऊपर से सटा कर करें, ताकि उसका घाव भी भर जाए और इस तरह से वो अपने कलर में चेंज भी हो जाए, वो अलग भी नहीं लगेगा और आपका एक नया प्लांट भी बन जाएगा और आपके कोडेक्स के ऊपर कोई फ़र्क भी नहीं पड़ेगा। आप देख रहे हैं कि मेरा ये जो प्लांट है अभी छोटा ही है, लेकिन इसके ऊपर बहुत सारी मल्टी ब्रांचेस निकली हुई हैं। तो ये जो साइड की ब्रांच है, इनको यदि मैं कट करके अलग से कहीं ग्रो कर दूं तो ये बहुत अच्छे से ग्रो होगा और इसका नीचे से कोडेक्स वाइड भी होगा। और ये जो ब्रांच हैं, जो इस तरह की ब्रांच होती हैं, इस तरह की ब्रांच को ग्रो नहीं करना चाहिए। ग्रो हो भी जाती है लेकिन उसमें समय लगाना बेकार होता है, क्योंकि इसका फिफ्टी फिफ्टी परसेंट का चांस रहता है, बल्कि कम ही रहता है। ज़्यादा छोटी होने की वजह से वो रोड भी बहुत जल्दी हो जाती हैं। तो इस प्लांट के कोडेक्स को शेप देने के लिए यदि मुझे इनकी जो ब्रांच हैं प्रून करनी होती हैं तो मैं उसको प्रून कर लूँ। ये देख रहे हैं इस प्लांट की जो ये छोटी छोटी सी ब्रांच हैं, इनको हम कट तो कर सकते हैं, लेकिन इनको कट करने के बाद ग्रो करने में थोड़ा दिक्कत होती है, ये समय भी ज़्यादा लेती हैं। तो ऐसी ब्रांच पर एफर्ट कम लगाना चाहिए और समय भी अपना बचाना चाहिए। तो थोड़ा सही एज की जो ब्रांच होती हैं, जैसे ये है, इसको यदि हम यहाँ से साइड से कट करेंगे तो ये इसका कोडेक्स से हम सटा के करेंगे तो इसका कोडेक्स आने वाले समय में उसी कलर में तो हो जाएगा और उसका शेप भी एक अच्छा गोलाकार रूप में बन जाएगा। अब आप देखिए मेरा ये प्लांट है, इसके अंदर भी काफ़ी सारी ब्रांच निकली हुई हैं। थोड़ा सा और ग्रो हो जाए ये ब्रांच तो मैं इनको कट करके अलग कर दूंगा और नए प्लांट भी तैयार हो जाएंगे। और उनका एक बेनिफिट ये भी है कि जो स्पीसीज़ ये है और सेम स्पीसीज़ का प्लांट तैयार होगा। ये कुछ समय पहले थोड़ा सा रोट हो गया था और अब तो इसका घाव भर गया है और अब ये ठीक है, इसके अंदर कोई समस्या नहीं है। और ये भी अरेबिकम का प्लांट है और इसके जो रूट को हमने सेव किया था, रूट को सेव कैसे करना है ये तो मैं आपको अपनी पिछली वीडियो में बता ही चुका हूँ। आपको उसको पूरे प्लांटों से अलग कर देना ताकि गलती से भी उसके ऊपर पानी ना पड़े और हो सके तो उसको सोयल से बाहर ही कर दें। रोट होने वाले प्लांट को कैसे सेव कर सकते हैं ये मैं आपको अपनी पिछली वीडियो में बता चुका हूँ, आप मेरे चैनल से देख सकते हैं। दोस्तों, adenium plant की कटिंग ग्रो करने का फ़ायदा ये होता है कि adenium plant जिस एज का होता है वो भी उसी एज का माना जाता है और वो उसी तरीके से ट्रीट करता है और फ्लावरिंग करता है। आज की वीडियो देखकर आपको पता चल ही गया होगा दोस्तों कि सीड के अलावा भी adenium plant को तैयार किया जा सकता है, जो देखने में किसी के भी मुकाबले में कम नहीं होंगे। तो आप भी अपने adenium plant से मल्टी adenium plant बना सकते हैं। आज की वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको अगली वीडियो की नोटिफिकेशन समय-समय पर मिलती रहे। दोस्तों, adenium plant के अलावा भी अन्य किसी प्लांट की अगर ट्रिक्स और हैक्स आपको चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि आपको पूरी और अच्छी जानकारी आप तक पहुंचा सकें। यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो लाइक का बटन दबाना ना भूलें। आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।